आज जो कुछ भारत में चल रहा है कृषि के क्षेत्र में, हम देखते हैं कि फार्म एक्ट्स जो है वो विवाद का विषय बने हुए हैं। तो ये कृषि क्षेत्र का उदारीकरण है जो आजकल आप अखबारों में पढ़ रहे हो, तो ये कृषि क्षेत्र की उदारीकरण की बात चल रही है। उदारीकरण का मतलब क्या होता है, किसको उदारीकरण कहते हैं हम लोग? मतलब अगर आपको कई बार ये भ्रम हो जाता है कि मैं कैसे आंसर करूं इस बात का, तो आप शब्द पर भी ध्यान दे सकते हो कि वर्ड का खुद में अर्थ क्या है। तो उदारीकरण का मतलब ये हुआ ना, करण का मतलब करना हुआ, उदार करना। उदार किसको करोगे? जो मतलब कठोर होगा उसी को उदार करने की बात होगी। जो पहले से उदारीकृत है उसका क्या उदारीकरण करोगे आप? कभी निजी क्षेत्र का निजीकरण सुना आपने? ये कभी नहीं होता है। When you talk about privatization, you always think about government sector. पहले गवर्नमेंट सेक्टर होता है, then you से कि निजीकरण की बात आप करते हो। राष्ट्रीयकरण के लिए पहले निजी क्षेत्र का होना जरूरी है, निजी क्षेत्र का ही राष्ट्रीयकरण करते हो आप, राइट? तो, तो ये जो कुछ है, मतलब अभी जो एग्रीकल्चर में चल रहा है, ये भी एक उदारीकरण है, लेकिन ये इतना विलंबित क्यों हुआ भारत में? क्या हम औद्योगिक उदारीकरण के साथ इसको नहीं कर सकते थे? तो ये आप अच्छी तरह से जानते हैं कि कृषि राज्य सूची का विषय है और राज्य को उसे देखना है, मतलब केंद्र उसमें कुछ नहीं कर सकता है एज सच। मतलब बाकी केंद्र ने जो कानून बनाए उसके पीछे कुछ कुछ उनके तर्क हैं, जैसे interstate commerce, interstate commerce पर लॉ कौन बनाता है? केंद्र बनाता है। तो उसमें इंटरस्टेट कॉमर्स के पॉइंट्स डले हुए हैं जो फार्म एक्ट है। और उदारीकरण की सेंस में है कि किसान मंडी में ही माल बेचेंगे ये जरूरी नहीं है, एपीएमसी मंडी में ही माल बेचे जरूरी नहीं है। और अगर आप ये कहते हो कि उसी में बेचे तो ये नियम हो गया ना ये कि आपको उसी में बेचना पड़ेगा, बाधा हो गई। मतलब कई बार नियम बाधा के रूप में काम करते हैं। एक नियम होता है कि हम अनुशासन में रहें और केओटिक समाज नहीं बने जिसमें मतलब शोरगुल हो जिस समाज में, अनुशासनहीनता जिस समाज में। आर्टिकल उन्नीस एक जो है ये जो बेसिक फ्रीडम से उनकी बात करता है, freedom of speech and expression, movement, profession. Article उन्नीस एक में है ना ये, मतलब उन्नीस एक ए बी सी डी आपको पता होगा। लेकिन आर्टिकल उन्नीस दो पढ़ते हो आप वो क्या बात करता है? वो प्रतिबंध की बात करता है कि जो आर्टिकल 19 एक में स्वतंत्रताएं वर्णित है, उन स्वतंत्रताओं पर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं पार्लियामेंट के द्वारा, और वो प्रतिबंध उचित होने चाहिए, ऐसा उसमें लैंग्वेज है। तो एक तरफ हम स्वतंत्रताओं की बात करते हैं, ठीक उसके नीचे ही प्रतिबंधों की बात करते हैं। तो ये प्रतिबंध किस चीज के लिए? क्या हम इसको ये कह सकते हैं कि हमारे जो राइट्स को एक्सरसाइज करने में बाधा बन रहे हैं? नहीं, वो हमारे राइट्स के एक्सरसाइज को डायरेक्शन दे रहे हैं, बाधा नहीं बन रहे हैं। अगर हमारी स्वतंत्रताओं के उपभोग से हमारे देश की अखंडता, संप्रभुता, पड़ोसी राष्ट्रों के साथ हमारे मित्रवत संबंध, पब्लिक मॉरलिटी, मतलब जो सार्वजनिक नैतिकता है वो प्रभावित होती हो, तो आप पर प्रतिबंध लग सकते हैं। तो स्वतंत्रताओं का गुलाब प्रतिबंधों के कांटों में खिलेगा। ऐसे नहीं होगा कि आप हर आदमी को मतलब फुल छूट दे देंगे ताकि वो कुछ भी कर सके, तो ऐसा तो फिर कोई भी स्वतंत्रता का उपभोग नहीं कर पाएगा। फिर तो यही होगा कि जो शक्तिशाली है वही स्वतंत्र है, जो शक्तिशाली नहीं है। हाँ, प्रोफेसर अमर्त्य सेन कहते हैं कि जो क्षमतावान है वो स्वतंत्र है। मैं क्षमतावान की बात नहीं कर रहा हूं, मैं शक्तिशाली की बात कर रहा हूं। क्षमतावान होना और शक्तिशाली होना दोनों में डिफरेंस है यहाँ पर। जैसे अगर आप स्वस्थ हैं तो अमर्त्य सेन सर कहेंगे आप क्षमतावान हैं, और स्वस्थ व्यक्ति ज्यादा स्वतंत्र होता है। कैसे? मान लीजिए कोई व्यक्ति बीमार है, मैं बैडमिंटन खेलता रहा हूँ खूब, मतलब शौक से, मतलब ऐसे कोई स्कूल कॉलेज में नहीं, बाद में अभी आकर दो एक साल पहले से बैडमिंटन खेलना शुरू किया मैंने। तो मेरे अंदर एक वो रहता है कि मेरे को हारना नहीं है, मतलब सामने वाला चाहे जो कुछ हो और मैं चाहे मिट जाऊं, लेकिन मेरे को दम लगा के खेलना है। तो जिनके साथ मैं खेलता रहा हूँ वो भी बहुत अच्छे प्लेयर रहे, उनका लड़का नेशनल लेवल पे खेला हुआ है। अब मैं उनके साथ खेल रहा हूँ तो मुझे छह महीने तक तो डिप्रेशन में ही रहा कि इनको कैसे मैं क्या करूँ। तो लेकिन मुझे एक डॉक्टर ने कहा कि आपके लिए बैडमिंटन मतलब ठीक नहीं है, मत खेलो आप। उन्होंने मुझे मना कर दिया कि आपके जो मतलब नर्व्स वगैरह है उनमें प्रॉब्लम आ सकती है। अब मेरी बहुत इच्छा करती है, मतलब अभी इस क्लास से पहले मैं खेल के आ चुका होता मतलब, लेकिन मुझे मना कर दिया। तो क्या मैं स्वतंत्र हूँ? मैं मजबूर हूँ, मतलब आप मुझे स्वतंत्र नहीं कह सकते, क्योंकि मेरी चॉइस लिमिटेड हो गई हेल्थ की वजह से। तो उन्होंने मेरे को बोल, मैंने कहा सर मैं क्या करूं तब, कि आप वॉक कर लो, मतलब घूम सकते हो।
अब वो ठीक है, मैं स्कूल में पढ़ता था जब पैदल चलता था खूब सारा बस को पकड़ने के लिए, तो वो भी उसमें भी मुझे अच्छा लगता है, लेकिन मुझे बैडमिंटन उससे ज़्यादा अच्छा लगने लगा, लेकिन मैं नहीं खेल पा रहा उसे। लेकिन जो मेरे पार्टनर हैं उनको किसी डॉक्टर ने मना नहीं किया, वो हेल्दी हैं, तो उनके पास ज़्यादा चॉइसेस हैं, मेरे चॉइसेस लिमिटेड हैं। तो जो क्षमतावान होता है, ये GS सेकंड में भी UPSC ने पूछा है, पेपर आप पुराने देखिए, मतलब पॉलिटी के अंदर जो गवर्नेंस का है GS सेकंड, उसमें ये पूछा है उन्होंने कि अमर्त्य सेन सर ने शिक्षा और स्वास्थ्य पर अधिक जोर क्यों दिया। मतलब इसी तरह का प्रश्न सीधा उनका नाम मेंशन करके ये सवाल पूछा गया। जो ज्ञानवान होता है वो भी क्षमतावान होता है, जो कुशल होता है जिसमें कोई ना कोई स्किल होती है वो भी क्षमतावान होता है। तो क्षमताओं का विकास अमर्त्य सेन सर कहते हैं किया जाना चाहिए। और सही मायने में जो आर्टिकल उन्नीस एक की स्वतंत्रताएं हैं उसका उपभोग भी वही व्यक्ति कर सकता है जो क्षमतावान है। आपको कोई कहते हैं कि आप कोई भी प्रोफेशन कर सकते हो, लेकिन आपका प्रोफेशन भी आपकी हेल्थ से जुड़ा हुआ है। मुझे खड़ा रहना पड़ता है, दिन भर खड़े रहकर पढ़ाता हूं मैं। जिस दिन मैं खड़ा नहीं रह पाऊंगा तो मेरे को जिस व्यक्ति ने काफी जीवन भर पढ़ाने का काम किया हो तो उसको तो बार बार यही लगेगा ना कि मैं पढ़ाऊं, मतलब मैं बैठा नहीं रह सकता। लेकिन अगर मेरी हेल्थ साथ नहीं देगी तो मेरे को, मैं काम नहीं कर पाऊंगा। तो मेरा प्रोफेशन भी मेरी कैपेसिटी से जुड़ा। तो पॉलिटिकल साइंस में अगर राज्य हमें स्वतंत्रता देता है तो इसका मतलब ये नहीं मानना चाहिए कि स्वतंत्रता लोगों को मिल जाएगी। आप जिस दिन ऐसा पढ़ना शुरू करोगे इस तरह से, तो ये मेंस का स्टाइल है, ये इसको मेंस कहते हैं। आपकी पॉलिटी भी Economics से लिंक हो गई यहाँ पर, जो अभी मैं क्षमता और स्वतंत्रता को जोड़ रहा हूं, क्षमता और स्वतंत्रता को जोड़ रहा हूं। अब जो व्यक्ति पढ़ा लिखा नहीं है, जैसे आप ही का केस ले लीजिए, आप में से कई सारे लोग इस बात का ओपन मतलब एक्सक्यूज देते हैं कि हमारी, हम इंग्लिश नहीं पढ़ सकते। मतलब मैं आप लोगों की नहीं कह रहा हूं, मतलब ज्यादातर हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स इस बात को जरूर कहते हैं कि सर कोई ऐसा तरीका बता दें आप कि मतलब हमें मतलब हिंदू नहीं पढ़ना पड़े, हमें इंडियन एक्सप्रेस नहीं पढ़ना पड़े, कोई कोई अखबार होगा सर कुछ। मैं कई बार देखता हूँ कि बच्चे इस चीज को लेकर जिद करते हैं कि आपको ऐसा सोर्स बता दो। अब वो सोर्स कैसे बताएं, है ही नहीं तो क्या बताएं।
तो यहाँ पर आप स्वतंत्रता आपकी कॉम्प्रोमाइज हो गई, क्योंकि आपकी एक क्षमता कमजोर हो गई। वो क्षमता कौन सी है? लैंग्वेज की है। तो आप कहाँ फ्री हुए? मतलब आप तो मजबूर हुए कि यूट्यूब पर कुछ लोगों की वीडियो देखने के लिए, जो खुद भी उतने ट्रेंड नहीं है लेकिन वो पढ़ा रहे हैं, मतलब यूट्यूब पर। ट्रेंड बोले तो मतलब हर विषय को एक आदमी तो नहीं पढ़ा सकता, मेरा ये मानना है। होंगे वो ट्रेंड अपने क्षेत्र में, लेकिन अब Economics का कोई टॉपिक आएगा तो उतनी गहराई तो मेरे हिसाब से नहीं दे सकते, साइंस का कोई टॉपिक आएगा तो उसमें नहीं दे सकते। अगर एक आदमी तो एक ही विषय को सीख सकता है या दो सीख सकता है, और हिंदू वगैरह में तो न्यूज सारे टॉपिक्स पर आती है। तो क्षमता और स्वतंत्रता में अंतर हुआ। अब आप कहते हो कि ये equal opportunities of employment, I think article 16 में है, तो रोजगार के समान अवसर, ये कहने से समान अवसर मिल जाएंगे? राज्य ने कह दिया है कि ये सब कुछ समान अवसर अब आप ले लीजिए। एक गांव में बैठा हुआ बच्चा जिसके माता पिता गरीब हैं, किसान हैं, इनकम नहीं है, क्या वो ias बनने के रोजगार के समान अवसर प्राप्त कर सकता है? वो तो आपने कॉन्स्टिट्यूशनली कहा कि राज्य कोई बाधा नहीं क्रिएट कर रहा है, लेकिन उस समाज में तो समानता नहीं है ना क्षमताओं को लेकर। तो फिर ये कहने का अर्थ ही क्या हुआ कि रोजगार के समान अवसर, राइट? तो खैर मैं इस टॉपिक को ज्यादा ड्रैग नहीं करूंगा क्योंकि फिर कई बातें निकल जाएगी इसमें और हमारी क्लास इसी में चली जाएगी, राइट? तो कोई फायदा नहीं निकलेगा उस चीज में। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, ऐसे होने लग जाएगा। तो हमें हरि को याद रखना है मतलब, और हरि यहाँ पर हमारी क्लास और हमारा पर्पज है। सीधी सी बात यही है कि वही हरि है अभी तो। तो हम लोग मतलब 35 से 40 क्लास में इसको कवर करेंगे और मैं बीच बीच में आपको क्वेश्चंस दूंगा यहाँ पर जो आमतौर पे मैं देता हूँ, वो आप मेरे को दिखा सकते हैं, मैं खुद ही देखूंगा। और कमेंट तो दो चार एक दो ही होते हैं जब मैं जांचता हूँ उसको, वेरी गुड, एक्सीलेंट, गुड, या कहीं लैंग्वेज में लगता है तो उसको मैं बताता हूँ, ज़्यादा नहीं लिखता मैं उसमें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको, आपको ये, आप ये डाउट करो कि सर ने देखा है कि नहीं देखा है। कई बार ज़्यादा बोलने वालों को लोग ज़्यादा मानते हैं। ये एक प्रॉब्लम है हमारे समाज की कि जो ज़्यादा बोलेगा, ज़्यादा अपने बारे में कुछ कहेगा, 10 कमेंट लिख देंगे। यहाँ पर ऐसे लोग भी हैं, एक नहीं कहना चाहिए मुझे, लेकिन एक बार मैं ये जांच रहा था कॉपीज आप ही लोगों की, मतलब ऐसे कोई बैच था, तो एक सर आए मेरे से मिलने के लिए, वो भी विख्यात है।
तो वो बोले क्या कर रहे हैं आप? <laughs> मैंने कहा ये देख रहा हूँ। तो उन्होंने झटक लिया कॉपी मेरे हाथ से, बोले ऐसे नहीं देखते हैं। और फिर वो पांच लाइनें खुद ही लिख दिए मेरे वाले पे, बोले ऐसे देखते हैं। मुझे बड़ा अफसोस हुआ इस चीज का कि इस तरह से तो मैंने देखा नहीं था कहीं। मैंने कहा सर ये चीज अच्छी नहीं है, मतलब कि ऐसे अब देखा ही नहीं उसको और आप उस विषय के हो ही नहीं। उन्होंने कई सारे पांच कमेंट ऐसे लिख दिए जो कॉमन टाइप के होते हैं, भाषा पे ध्यान दें या इस तरह के कुछ कुछ ऐसे लिखे थे उन्होंने। मैं, मुझे उस दिन लगा कि मतलब बहुत डिफरेंस है चीज़ों के अंदर। तो <clears throat> सब अपना अपना काम कर रहे हैं, सबके अपने सिद्धांत हैं, सब लोग अपने ढंग से काम करते हैं। लेकिन मैंने पहले ही क्लियर कर दिया आपको कि आपको ये नहीं सोचना है कि यहाँ बाहर सुब्रत बैठे हुए हैं तो वो कॉपी जांचेंगे और मैं नहीं जांचूंगा। इस तरह से टेस्ट पेपर भी पीटी तक के टेस्ट पेपर लेट हो जाते हैं, ये मैं कहूँगा क्योंकि मुझे खुद को बनाने पड़ते हैं। दस सवाल बनाने में मुझे कभी कभी तीन तीन चार चार घंटे लग जाते हैं कि मैं ये सोचता हूँ कि ये सवाल आने की पॉसिबिलिटी रखे, ये सोच के बनाता हूँ, तो उसमें मुझे समय लगता है। गारंटी किसी चीज की नहीं होती, अच्छे कोशिश करने पर भी हो सकता है मेरे पढ़ाए हुए में से आपको सवाल ना भी मिले, ऐसी भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। आज दिन तक तो नहीं हुआ, लेकिन नहीं हुआ उसके आधार पर मैं ये नहीं कह सकता कि आगे नहीं होगा। लेकिन एक टॉपिक है जिसको आप चारों तरफ से कवर करते हो, उसके बाद भी अगर कोई सवाल ऐसा बन जाता है तो इतना मैं जरूर कह सकता हूं कि वो सवाल आप थोड़ा माइंड लगाओगे तो जो भी क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे, वो आराम से आप कर सकते हो उसे। बाकी आमतौर पे तो आपको डायरेक्ट ही देखने को मिलेंगे प्रश्न, लेकिन अगर डायरेक्ट नहीं भी आते हैं, घूम फिर के आते हैं, तो भी आप कर लोगे उसको, राइट। तो ये चीज है। अनसोल्ड पेपर्स आप लोग खरीद के रख लो दो हज़ार तेरह और उसके बाद के, और टेस्ट सीरीज वगैरह पर ज़्यादा फोकस करने के बजाय पीछे के पेपर्स को देख कर आगे क्या आ सकता है, अपने खुद के प्रश्न बनाओ आप। लेकिन अपडेटेड रहना पड़ेगा, जो कुछ चल रहा है उसके साथ आपको जुड़ के रहना पड़ेगा, उसके आधार पे आप अपने प्रश्न बनाओ तो आपको ज्यादा फायदा होगा बजाय कि टेस्ट सीरीज वगैरह वगैरह, क्योंकि पूरा कॉमर्शलाइजेशन है और एक टीम होती है हर जगह पर, वो टीम को वो काम दिया जाता है, वो अपने हिसाब से फिर बनाती है। तो वो टीम आ, मतलब मेन टीचर तो नहीं होते हैं, दूसरे ही लोग होते हैं। अब वो किस तरह का काम कर रहे हैं, थोड़ा डाउट में रहता हूँ मैं तो इस चीज़ को लेकर। उससे ज़्यादा अच्छा है कि आप खुद भी मेंस देने की काबिलियत रखते हो। तो बाकी कोचिंग्स में भी क्या होता है कि वो लिखते हैं कि आपने मेंस दिया हुआ हो, इस तरह के लोगों को टीम में शामिल करते हैं। तो ये तो अच्छी बात है, लेकिन आप भी तो वो कैपेसिटी रखते हो। आप सोचो कि आप अगर परीक्षक होते तो क्या सवाल बनाते UPSC के स्टैंडर्ड का, तो वैसे आप कर सकते हो। तो हम शुरुआत करते हैं, है ना। और कोई किताब खरीदने की खास जरूरत नहीं है, आप मतलब क्लास पे ध्यान दो, जो नोट्स मैं यहाँ पे बनवाऊंगा उसके साथ आप चलें। और ज़्यादा है तो एक आईसी ढींगरा की किताब आती है, ईश्वर चंद्र ढींगरा, वो खरीद सकते हैं आप, ये सभी लोग जानते हैं इसको। भारतीय अर्थव्यवस्था विकास और नीति करके एक किताब आती है, वो आप ले सकते हो इसमें साथ साथ में चलने के लिए, राइट। तो हम एक टॉपिक की शुरुआत करते हैं, MSP. तो आप इसे हेडिंग लगा लें, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। प्रस्तावना लिखेंगे सबसे पहले। तो प्रस्तावना में लिखेंगे, भारत में भारत में कृषि विकास, भारत में कृषि विकास रणनीति का एक मुख्य पहलू, का मुख्य पहलू, का एक मुख्य पहलू, ऐसे लिखा ना आपने, का एक मुख्य पहलू ये रहा है कि यह रहा है कि किसानों को किसानों को उनकी उपज के लिए उनकी उपज के लिए उचित मूल्य मिले। एक और लाइन लिख के फिर समझाता हूं। इस संदर्भ में मेंस में क्या है कि आप ऐसे छोटे शब्द लिख सकते हो। इस संदर्भ में MSP की भूमिका की भूमिका महत्वपूर्ण है। जैसे ये MSP के बारे में हम लिख रहे हैं तो हम इसकी शुरुआत ऐसे भी कर सकते थे कि MSP सरकार द्वारा किसानों को प्रस्तुत की जाने वाली एक न्यूनतम कीमत है, मतलब ऐसे भी लिख सकते थे इसको, लेकिन ये लेखन उतना बढ़िया नहीं माना जाएगा, ये इस तरह से टॉपिक को उठाना। अगर आपके पास एक बड़ा फ्रेम है, जैसे आप इंटरव्यू के लिए गए UPSC में, तो आपसे ये पूछते हैं वो कि आप क्यों बनना चाहते हो ias, कोई पर्पज होगा। तो कोई भी टॉपिक होता है उसका एक फ्रेम होता है कि किस फ्रेम में इस टॉपिक का संदर्भ बन रहा है। मतलब MSP क्या है ये बताने के बजाय MSP क्यों है, वहां से आपको इसे शुरू करना चाहिए। मतलब आपका ध्यान मेरी बात पे पूर्ण रूप से रहना चाहिए। जो लिख रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन जो मैं बोल रहा हूं साथ में उस पर ज्यादा ध्यान आपका होना चाहिए। तो हमने लिखा कि भारत में कृषि विकास रणनीति का एक मुख्य पहलू, तो हमने किसको वरीयता दी यहाँ पर? कृषि विकास को, राइट, एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट को। इसको डायग्राम के रूप में जो भी बात हमने लिखी उसको आप ऐसे समझ सकते हैं। अगर मैं एक वृत्त बनाऊं इस तरह से और इसको मैं कृषि विकास की रणनीति समझूं अगर, तो हम चाहते हैं कि इंडिया में एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट हो। कई कारण हैं इसके पीछे। जैसे कृषि विकास का इंजन मानी गई है इंडिया में। जनसंख्या जो वर्किंग पॉपुलेशन है उसका एक बड़ा भाग कृषि पर डिपेंडेंट है। फिर खाद्य सुरक्षा के मुद्दे हैं, इतना सारा पॉपुलेशन हमारे देश में है, तो कृषि की अनदेखी नहीं कर सकते। जैसे पंडित नेहरू ने कहा कि everything can wait but not agriculture. हर चीज इंतजार कर सकती है लेकिन कृषि इंतजार नहीं कर सकती, हमें उस पर ध्यान देना होगा, राइट। तो कृषि विकास भारत के लिए जरूरी है और वो कई चीजों से आएगा। तो मेन पर्पस तो हमारा ये है कि कृषि विकास होना चाहिए। अब इसके अंदर आप, जैसे हमने भूमि सुधार को हम मान सकते हैं कि भूमि सुधार होंगे तो कृषि विकास होगा, राइट। तकनीकी सुधार करेंगे, ग्रीन रेवोल्यूशन और इस तरह के जो तकनीकी सुधार है उससे भी होगा, राइट। तकनीकी सुधारों को लोगों तक पहुंचाने के लिए एक सेवाएं होती है, उनको कहते हैं विस्तार सेवाएं, वो होनी चाहिए। मार्केटिंग रिफॉर्म्स होने चाहिए, बाजार जो आजकल हमारी सरकार कर रही है, एपीएमसी एक्ट वगैरह, मार्केटिंग किसानों के प्रोडक्ट की ठीक नहीं हो पाती है हमारे देश में। बिचौलिया काफी सारे हैं, मंडियों में व्यापारियों इनका किसानों का शोषण करते हैं, अलग-अलग शुल्क वसूलते हैं, आढ़त के नाम पर, पल्लेदारी के नाम पर, गर्दा के नाम पर, राइट। ये सब चीजें हम लोग आगे पढ़ेंगे। और मंडी प्रशासन भी शुल्क वसूलती है, टैक्स लेती है। बल्कि कई सारे रिसर्च पेपर में कहा गया है कि राज्य सरकारों ने इनको टैक्स कलेक्शन के केंद्र मान लिया। तो किसानों को इस तरह के सिस्टम से प्रॉब्लम हो रही है, तो उनको सही रेट मिले, सही मार्केटिंग हो, मार्केटिंग रिफॉर्म्स भी उसमें आएंगे। ऐसे उसके अंदर MSP भी आएगी, मतलब जो एक सही कृषि कीमत नीति भारत में होनी चाहिए कि इन केस मार्केट सही दाम नहीं देता है तो किसान के पास बचने का क्या रास्ता है। मार्केट में तो अप डाउन होते रहते हैं। और एक किताब पढ़ रहा था मैं, मतलब खेती को लेकर नहीं पढ़ रहा था, कोई और टॉपिक पर मैं पढ़ाई कर रहा था अभी बीच में, क्योंकि छुट्टियों में मैं टाइम को इसी तरह से देख रहा था और लंबी छुट्टियां रही अभी, छठ पूजा और ये सब, तो मैंने भी पढ़ने का काफी मौका ढूंढा इसमें। तो <clears throat> एक अखबार, एक किताब में लिखा गया कि कृषि में और मैन्युफैक्चरिंग में जो डिफरेंस होता है, उस चीज़ को मैं भी बोलता था क्लास में, लेकिन मुझे बड़ी खुशी हुई कि वो राइटर भी वही बात लिख रहे थे जो मैं क्लास में करता था, कि जैसे फैक्ट्रियों में मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है कि आप जितना माल चाहिए उसके हिसाब से आप प्रोडक्शन कर सकते हो, जितना चाहिए उतना कर सकते हो। कृषि में ऐसा नहीं होता है। कृषि में आप मॉनिटर नहीं कर सकते, प्रोडक्शन को मॉनिटर नहीं कर सकते। जैसे एक खेत में आपने बुआई करी तो पूरा ही खेत बोना पड़ेगा ना, उसमें फसल खराब भी हो सकती है, अच्छी भी हो सकती है, ज्यादा भी आ सकती है, कम भी आ सकती है। उसको आप चाहो कि मैं एक एक क्विंटल के हिसाब से मॉनिटर कर दूं कि 99 क्विंटल ही होना चाहिए, 100 नहीं होना चाहिए, अगली बार मैं 101 क्विंटल कर दूं, 100 नहीं होना चाहिए, इतना एग्जैक्ट मॉनिटर कृषि नहीं हो पाती है। उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है, डिमांड और सप्लाई दोनों में उसमें ये इश्यूज है। डिमांड भी उसमें क्या रहती है, एग्रीकल्चर में स्टैटिक रहती है। कृषि वस्तुओं की मांग, आप थोड़ा सोचें इस पर, आप ये नहीं सोचें कि मैंने पढ़ा नहीं कभी और ये, अरे पढ़ा नहीं तो जीवन तो देखा है ना, मतलब भारत को देखा है, खेती को देखा है, खेती वाली वस्तुओं को देखा है। कृषि वस्तुओं की मांग में आपको लगता है कि एकदम सडन जंप हो सकता है, गेहूं अचानक उसकी मांग बढ़ जाएगी? आप थोड़ी देर के लिए सोचे कि हम एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, मतलब बाहर के कंट्रीज में माल नहीं बेच रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि सडनली गेहूं की डिमांड बढ़ गई भारत में, सडनली प्याज की डिमांड बढ़ गई? मैं डिमांड की कह रहा हूं, मैं कीमत की बात नहीं कर रहा। प्याज की कीमत ज्यादा हो सकती है, टमाटो की कीमत, मेरी वाइफ कल ही मुझे बता रही है कि टमाटर क्या रेट आपको पता है? मैंने कहा मैं क्यों पता रखूं, मैं तो पढ़ाने का काम करता हूं, तुम बताओ क्या रेट है। बोले अस्सी रुपए किलो है, ठीक तो सोच के खाना इनको। <laughs> अच्छा, मैंने वो मजाक, वो तो बाद वाला तो मैंने जोड़ दिया था कि सोच के खाना, लेकिन वो ये बोली कि अस्सी रुपए किलो का टमाटर है। मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा पिछले साल कितने का रेट था? बोले तीस रुपए किलो का था, अब अस्सी रुपए किलो है। तो मुझे दुख हुआ इस चीज को लेकर खास तौर से कि जो सैलरीड क्लास है, फिक्स्ड इनकम वाले लोग हैं, जो इन्फ्लेशन हम लोग पढ़ते हैं, मुद्रास्फीति, तो वो मुद्रास्फीति का प्रभाव यहाँ पर आप देख सकते हो कि रेंट बढ़ रहे हैं और हर चीज महंगी हो रही है, बाहर पेट्रोल डीजल वगैरह ये सारी चीजें मिलके आग में घी डाल रही है, लेकिन लोगों के वेतन जॉब जा रहे हैं, बल्कि इनफैक्ट मतलब जॉब लोगों को फिर से नहीं मिल पा रहे, ऊपर से ये स्थिति है, तो उनका लिविंग स्टैंडर्ड कितना नीचे चला जाएगा।
तो कीमतें बढ़ने के पीछे ये जो वजह है हमारे देश में, ये आप ये मत समझिएगा कि डिमांड की वजह से ये हरी सब्जी, फल और ये मांग की वजह से महंगे हैं। मांग कारण नहीं होता है इनका। अचानक लोग ज्यादा नहीं खाने लगे कि कीमत ज्यादा हो गई। कृषि वस्तुओं में जो भी प्राइस का फ्लक्चुएशन आता है सप्लाई की वजह से आता है। सप्लाई कम ज्यादा होने से कृषि वस्तुओं की कीमतों में चेंज आते हैं। या इन पे आजकल वायदा कारोबार चलता है, जो आगे का मार्केट होता है जिसमें लोग, अभी मैं नहीं बता पाऊंगा आपको, लेकिन आपने सुना जरूर होगा कि एक वायदा कारोबार होता है, वो आगे का मार्केट होता है, वो सट्टे पे चलता है पूरा, बहुत सट्टा होता है उसमें। तो मैं जब मार्केटिंग का टॉपिक पढ़ाऊंगा तब थोड़ा लेके आऊंगा उसको, अभी प्री मैच्योर हो जाएगा वो, राइट। तो कृषि वस्तुओं के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि उनकी कीमतें फ्लक्चुएट करती है, और ये फ्लक्चुएशन ज्यादा आते हैं सप्लाई वाली साइड से आते हैं, डिमांड वाली साइड से नहीं आते। तो किसान को डिमांड का फायदा नहीं मिल पाता है और किसान अपने प्रोडक्शन को भी मॉनिटर नहीं कर पाता है, दोनों तरफ से वो मारा जाता है। तो क्या हम कृषि विकास किसान के नुकसान पर भारत में कर सकते हैं? नहीं कर सकते। आप हरित क्रांति को भी भारत में लागू नहीं कर सकते अगर इस तरह के लॉसेज किसानों को होते रहेंगे तो। इसलिए हमने सोचा कि एक ऐसी कीमत हो जो किसानों को इस उतार चढ़ाव से मुक्त कर सके। तो एक अच्छी कृषि विकास की रणनीति जब आप बनाओगे तो उसमें यह भी ध्यान रखोगे कि किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य मिले। उचित को लेकर बहस हो सकती है, वो एक अलग बात है, लेकिन उस बहस का अंत भी हो सकता है कि हम इतना तो दे दें उसको कि उसकी लागत निकल आए। अगर इस बात को लेकर बहस है कि किसान को कितना मिलना चाहिए, तो इस बहस का एंड तो हम ऐसे कर सकते हैं ना कि कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन तो उसकी निकले, कम से कम ये कीमत तो दो उसे। तो ये अश्योर्ड प्राइस होना जरूरी है। कुछ साल पहले, मतलब तीन चार साल पहले, हमारे देश में दालों के रेट ज्यादा बढ़ रहे थे, बहुत ज्यादा रेट जा रहे थे। जैसे अभी भी दालें महंगी है, ऐसे दालों के रेट महंगे हो रहे थे। तो हमारी सरकार ने एक कमेटी बनाई थी, अरविंद सुब्रमण्यन सर का नाम सुना होगा आपने, वो इकोनॉमिक एडवाइजर रहे थे और फिर छोड़ के चले गए थे, मतलब गवर्नमेंट की पॉलिसीज से उतने खुश नहीं थे। फिर उन्होंने एक सीरीज भी निकाला था, आपको याद होगा, कि जीडीपी की ग्रोथ रेट को लेकर उन्होंने कहा कि उतनी ग्रोथ रेट इंडिया में नहीं रही है जितनी सरकार दिखा रही है। वो वहीं अमेरिका से ही मतलब अपने पोस्ट कर रहे थे और सरकार इधर से जवाब दे रही थी। वो सर की अध्यक्षता में एक समिति बनी और जब सरकार के साथ उनकी पट रही थी और इकोनॉमिक एडवाइजर थे तब, कि भारत में दालों के उत्पादन को हम कैसे बढ़ा सकते हैं, इसके ऊपर वो कमेटी बनी थी। तो उस रिपोर्ट को भी मैंने पढ़ा, तो एक जगह उन्होंने लिखा, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज लगी मुझे वो। उन्होंने रिसर्च में बताया कि किसान बाजार कीमतों से उतने प्रभावित नहीं होते अपने उत्पादन संबंधी निर्णय करने के लिए कि कौन सी फसल उगानी है, कौन सी फसल नहीं उगानी है। ये जो निर्णय वो करते हैं, ये निर्णय वो बाजार कीमत से नहीं करते हैं, ये निर्णय वो MSP को देखकर करते हैं, स्टेबल प्राइस को देखकर करते हैं। MSP तो स्टेबल ही होता है ना। आपने ये तो कभी सुना नहीं होगा कि MSP कम कर दी गवर्नमेंट ने। MSP या तो वहीं रहती है या ज्यादा कर देते हैं, यही होता है। ये ठीक उसी तरह से हुआ कि कई लोग बिजनेस नहीं करना चाहते। जैसे आपको मैं कह दूं कि आपको पांच लाख रुपए महीने की इनकम वाला कोई बिजनेस मैं करवाना चाहता हूं, तो आप भी मना कर देंगे कि नहीं सर, पांच लाख रुपए क्या मतलब कब तक आते रहेंगे। तो मैं कहूंगा कि छह महीने तक आ सकते हैं, उसके बाद मेरे को पता नहीं। तो आप मना कर देंगे कि नहीं, I do not want to go into business. Most of the people in our country and to some extent in other countries, I think they prefer government job, private sector job. Why? Because there is stability. Private sector में भी अच्छी कंपनियों में स्टेबिलिटी मिल सकती है और बाकी तो गवर्नमेंट जॉब में तो है ही स्टेबिलिटी। तो हम वो स्टेबल जो है चीज उसकी तरफ ज्यादा आकर्षित होते हैं। तो जो चीज हम अपने लिए समझ रहे हैं वो किसान के लिए समझने में क्या प्रॉब्लम है हमें। किसान भी स्टेबल कीमतों को पसंद करते हैं, सुब्रमण्यन सर कह रहे हैं। लेकिन शांता कुमार कमेटी ने कहा कि भारत में सिक्स परसेंट किसान ही MSP का लाभ उठा पाते हैं, अवेयरनेस कम है। अब वो एक अलग बात है, लेकिन जिन लोगों को भी अवेयरनेस है उनका जो रिसर्च हुआ उसमें ये पता लगा। इसका मतलब MSP की पॉलिसी बहुत जरूरी है इंडिया में और इस कॉन्टेक्स्ट में ये बात चल रही है।
राइट। ये ऐसे यहाँ तक आप चलोगे अगर ऐसे करके, तो यही लेवल समझ लो आप UPSC का है, बस फिर आराम से मार्क्स आपके बनेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस विश्लेषण को आपको यहाँ तक लाना है, वो धीरे धीरे आ जाएगा। हो सक आज आपको लग रहा होगा कि मेरा तो ऐसा नहीं है, तो मुझे टीचिंग एक्सपीरियंस है इतने वर्षों का, और फिर एक ही विषय में काम करते हैं, मैं टीचर कम पढ़ने वाला ज़्यादा हूँ, तो उस वजह से भी है ऐसा, लेकिन धीरे धीरे आप में भी वो आ जाएगा। एक ही तो छोटा सा है, क्या करना है इसमें, कृषि के टॉपिक हैं और सोशियो Economics है, एक बार पढ़ लेंगे बढ़िया हो जाएगा, निबंध में भी बेनिफिट मिल जाएगा इस चीज का। तो मैंने ये प्रस्तावना क्यों लिखाया ये आपको क्लियर हो गया होगा। पैराग्राफ चेंज करिए, लिखिए भारत में भारत में MSP की MSP की शुरुआत 1965 में लक्ष्मीकांत झा समिति लक्ष्मीकांत झा समिति की सिफारिशों पर की गई थी। यह सरकार द्वारा यह सरकार द्वारा किसानों को प्रस्तुत की जाने वाली एक न्यूनतम कीमत होती है। जिस पर किसान चाहे तो चाहे तो सरकारी संस्थाओं को अपनी उपज बेच सकते हैं। कॉमा लगाकर लिखिए, विशेष रूप से ऐसे समय पर, विशेष रूप से ऐसे समय पर जब बाजार कीमत नीचे चली जाती है, नीचे चली जाती है, पूर्ण विराम लगाइए और इसके बाद लिखिए इस प्रकार, कॉमा लगाते हुए लिखिए MSP किसानों को बाजार जोखिम, अंग्रेजी लिखिए इसके पीछे, मार्केट रिस्क, बाजार जोखिम के विरुद्ध, के विरुद्ध सामाजिक सुरक्षा जाल, अंडरलाइन करिए सामाजिक सुरक्षा जाल और पीछे लिखिए सोशल सेफ्टी नेट, सामाजिक सुरक्षा जाल, सोशल सेफ्टी नेट, सामाजिक सुरक्षा जाल उपलब्ध करवाती है। जो भी आपने लिखा ये पैराग्राफ, जैसे ये आपका पेज है, राइट, तो शायद आप इसे जगह छोड़ते होंगे थोड़ा बहुत, या नहीं छोड़ते हैं तो छोड़ना चाहिए। यहाँ लिख रहे हो आप, ठीक है, ये पैराग्राफ यहाँ खत्म हो, हो रहा है, तो ऐसे एरो निकाल के यहाँ पर आप मार्केट रिस्क लिख दें, इधर लिखें चाहे इधर लिखें, क्योंकि इसमें जो की टर्म आया ना, लिखो आप एक बार, ये जो पैराग्राफ मैंने आपको लिखा है लक्ष्मीकांत झा समिति से शुरू करते हुए, तो इसके बाद एक एरो निकाल के मार्केट रिस्क लिख दें ऐसे, आपको ध्यान रहेगा ना कि ये वर्ड पे मुझे फोकस करना है, बाजार जोखिम। जब अगर आप MSP के बारे में लिख रहे हो और ये भूल रहे हो तो नंबर नहीं आएंगे आपको, ये कह रहा हूं। सम नहीं समझे आप? कई कई पैराग्राफ में कोई की टर्म होते हैं जो आपके दिमाग में रहने चाहिए। आपको इंटरव्यू में जाते पूछा MSP का फंक्शन बताइए, वो इतनी लंबी कहानी नहीं सुनेंगे आपसे कि ये न्यूनतम कीमत, वो जानते हैं इस चीज को। आप नई बात क्या बता रहे हो, न्यूनतम कीमत कौन नहीं जानता है इस इंडिया में? इंडिया में रहते हैं MSP नहीं जानते, फिर उनको तो कोई अधिकार ही नहीं बनता है कि वो UPSC के लिए आए, कोई राइट ही नहीं बनता। बिल्कुल अंधे होकर अगर आप चल रहे हो, फिर आप सिविल सर्विस की तैयारी करने की सोच रहे हो, तो संभव नहीं है। ये इस बात को दिखाता है कि आपकी पढ़ने में और एकेडमिक और अन्य चीजों में रुचि कुछ रही नहीं। तो एक दिन में रोम नहीं बनता है और उतने दिन आपके पास नहीं है। फिर if your background is not, मतलब कि पढ़ने का नहीं रहा है, या मतलब तीन चार पांच साल का टारगेट कर रखे हो, तो आप बहुत इंटेंसिव पढ़ाई करनी है, फिर उसको कवर करना है जो बाकी लोग जानते हो और आप नहीं जानते हो, वो गैप को खत्म करना पड़ेगा, राइट। तो तभी समानता फिर परिणामों में आएगी। ज्ञान में विषमता, एक और मैंने वो पढ़ा था एक रिसर्च पेपर जिसमें एक सज्जन ने लिखा कि ये इनइक्वलिटी इन एजुकेशन पैदा हो रही है कोरोना पीरियड में। कोरोना वाले पीरियड में कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं, कुछ बच्चे नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो इससे ज्ञान की विषमता पैदा हो रही है जो आगे जाकर आर्थिक विषमताओं में कन्वर्ट हो जाएगी। ज्ञान की विषमता और और अच्छी अच्छी पढ़ाई करते हो अगर आप, तो ये तो पहले से एस्टेब्लिश्ड है, उन्होंने लिखा वो तो एक अलग बात है, लेकिन यूनाइटेड नेशंस की कई स्टडीज में मुझे ऑलरेडी ध्यान है ये चीज। विषमता समाज में क्यों बढ़ती है, इसके पीछे कौन कौन से कारक हैं, उनमें एक ज्ञान की विषमता भी कारक बताया गया है। नॉलेज गैप जो होता है वो भी विषमता पैदा करता है। तो आप इस गैप के साथ कब तक चलोगे? मैं तो MSP आपको जाते पूछा क्या MSP होता है, आजकल बहुत विवाद में चल रहा है, पूछा ही होगा अभी जो इंटरव्यू हुए थे उसमें, ऐसा थोड़ी कि किसी बच्चे से पूछा ही नहीं होगा MSP को लेके।
तो आप उनको कहिए कि सर एक कॉन्सेप्ट है MSP का जो किसानों को मार्केट रिस्क के विरुद्ध सुरक्षा देता है, बस इतना सा बोल के चुप हो जाइए। मार्केट रिस्क देखिए फिर आपके मार्क्स कैसे जंप मारते हैं। आप कहाँ पछाड़ खा रहे हो, मतलब मेंस में खा रहे हो, इसे मैं मानता हूँ हिंदी मीडियम वाले बच्चे, लेकिन अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हो इंटरव्यू में तो मेंस की कमी को इंटरव्यू में दूर कर सकते हो। लेकिन ये आपके हाथ में है कि वो इंटरव्यू बोर्ड को आप कैसे ले जाते हो। फिर मार्केट रिस्क का आते हैं, उनको लगेगा कि हाँ इनका जवाब डिफरेंट है थोड़ा। फिर वो पूछेंगे मार्केट रिस्क क्या होती है, तो मार्केट रिस्क क्या होती है, जो कीमत ऊपर नीचे होती है, ये मार्केट रिस्क है। और आप बता दीजिए कि सर कृषि में मार्केट रिस्क ज्यादा होती है क्योंकि लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन होता है और प्रोडक्शन मॉनिटर नहीं कर पाता है किसान। जब हम चाहें कि इतना ही करें, ऐसा खेती में थोड़ी होता है। आपने कोई किसान सुना है जो कहता है इतना ही करूंगा? अगर आपके पास कोई प्रैक्टिकल नॉलेज है तो मेरे को बताओ। आपके गांव से शुरू करो, कि आपके गांव में कोई किसान मिला कि जो कह रहा है कि ये फसल इतनी उगाऊंगा भाई, इससे ज्यादा नहीं उगाऊंगा? हर किसान तो यही चाहता है कि ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन हो, वो तो ये चाहता है। और इतने प्राकृतिक कारक है कि कुछ पता नहीं लग पाता है कि ये वेरिएशन बहुत आता है इसमें। तो उनको कहो सर वेरिएशन बहुत आता है। और जहाँ, और ये मत बोलो, उनको लगना नहीं चाहिए कि आप बहुत नॉलेजेबल हो। आप उनको ये कहो कि सर मेरे को ऐसा लगता है, ऐसे करके बोलो, सर मुझे ऐसा लगता है कि डिमांड तो सर इसमें उतना रोल प्ले नहीं करती है, क्योंकि इनकी मांग उस तरह की नहीं होती जैसे स्मार्टफोन की है, जीन्स की डिमांड है, जूते की डिमांड है। इनमें तो आप डिस्काउंट लाइए, सेल बम्पर सेल हो जाएगा जो अमेजन वगैरह करते हैं। आप टमाटर पर डिस्काउंट लाके देखिए, एक बार प्रयोग कर लो आप, आजादपुर मंडी यहाँ से टमाटर मिलेंगे, प्याज मिलेंगे, ले आओ एक दो ट्रक लाके डिस्काउंट करो आप। तो ये आप छोटे मार्केट में तो देख लोगे कि किसी ने कहा कि चलो हम एक किलो टमाटर खरीदते तो दो खरीद लेते हैं, तीन खरीद। इंडिया लेवल पे आप उतने नहीं टमाटरों की सेल को बढ़ा पाओगे। फिर मान लो एक दिन हो गया, दूसरे दिन आए, फिर फिर लाओ डिस्काउंट, नहीं हो पाएगा, क्योंकि लोग कृषि वस्तुओं को ज्यादा खाते नहीं है। बायोलॉजिकल कैपेसिटी पर डिपेंड करती है। दूध सस्ता हो जाए, आप कितना दूध ज्यादा बढ़ा दोगे अपने घर में? थोड़ा बहुत ही ज्यादा बढ़ा बढ़ा पाओगे ना, कि बहुत ज्यादा बढ़ा दोगे ऐसा भी नहीं होगा। ये मतलब थोड़ी डिमांड इनकी स्टैटिक रहती है। तो उनको बताओ कि सर ये फ्लक्चुएशन आते हैं और इससे किसान को बहुत अनसर्टेन माहौल मिलता है और इसीलिए फिर वो टेक्नोलॉजी अन्य सुधारों की तरफ नहीं जा पाता है। ये मार्केट रिस्क है। तो इसलिए मैंने इसको यहाँ लिखवाया है कि आप मार्केट रिस्क को करो, बाहर निकालो, राइट। पैराग्राफ चेंज करिए, लिखिए MSP की घोषणा फसलों की बुआई से पहले, बुआई से पहले की जाती है ताकि किसान फसलों के उत्पादन को लेकर, फसलों के उत्पादन को लेकर उचित निर्णय कर सकें, उचित निर्णय कर सकें। ये भी होता बुआई से पहले, और वो भी ठीक ठाक पहले होना चाहिए तब किसान। अब कई बार हमारे इंडिया चूंकि बहुत बड़ा है तो मानसून उधर से आता है साउथ इंडिया से, और हम ज्यादातर इधर MSP डिक्लेयर करते हैं नॉर्थ इंडिया के हिसाब से, ऐसा होता है। तो कई बार क्या होता है हम लेट कर देते हैं इधर के हिसाब से, वो उधर से उनका सीजन बेचारों का, मतलब सीजन बोले तो जिस समय वो होना चाहिए बुआई, वो समय उनका कम रह जाता है या निकल जाता है। तो आप अच्छे एडवांस में मतलब इसका अनाउंसमेंट करो ताकि किसान क्या उगाना और क्या नहीं उगाना उसको लेकर राइट डिसीजन कर सके। पैराग्राफ चेंज करिए। वर्तमान में भारत में थोड़ा मैं गन्ने का और इनका अलग कर करके लिखा रहा हूँ, ऐसे यूँ 23 बोला जाता है लेकिन फिर थोड़ी क्लैरिटी कम आती है तो मैं अपने ढंग से लिखा रहा हूँ। एक लिस्ट भी आपको दे दूंगा मैं। लिखिए 22 कृषि फसलों के लिए बाईस कृषि फसलों, इनकी कैटेगरी लिख रहा हूं मैं, बाकी लिस्ट दूंगा आपके हाथ में, कैटेगरी लिखूंगा ब्रैकेट में, तो आप लिखें जैसे गेहूं, चावल, मोटा अनाज, दलहन, इधर कर देता हूं, दलहन, तिलहन और नकदी फसलें। गेहूं चावल की मैं कैटेगरी नहीं बना पाया क्योंकि अंग्रेजी में तो बन जाती है। अंग्रेजी में एक ये शब्द होता है, एक होता है फाइन सीरियल्स और एक होता है coarse, C O A R S E, cereals. Coarse cereal, cereal का मतलब अनाज होता है, तो मोटे अनाज को अंग्रेजी में कोर्स सीरियल बोलते हैं। ये जो मोटा अनाज है ना, इसकी अंग्रेजी ये होती है। और गेहूं और चावल आते हैं फाइन सीरियल्स में, ये। तो इंग्लिश मीडियम की क्लास होती तो मैं आराम से करा देता इसको। Fine cereals, coarse cereals, pulses, oil seed and cash crops. लेकिन हिंदी में मुझे इनकी फाइन सीरियल्स की कैटेगरी नहीं ध्यान में है, मतलब पतला अनाज कह सकते हो आप चाहे तो, क्योंकि ये मोटा अनाज है तो इसको पतला बोल सकते हो, इतना ही। तो वो ठीक नहीं लग रहा था मुझे, तो मैंने क्या किया कि गेहूं चावल लिख दिया, बाकी कैटेगरीज हैं। मोटा अनाज एक कैटेगरी हो गई, दलहन एक कैटेगरी हो गई, तिलहन एक कैटेगरी हो गई, नकदी फसलें एक कैटेगरी हो गई, राइट। तो हम लिख रहे हैं वर्तमान में भारत में बाईस कृषि फसलों, इसके कोष्टक के बाद लिखिए के लिए, के लिए MSP, के लिए MSP और गन्ने के लिए एफआरपी एफआरपी, इसका फुल फॉर्म करें आप, मैं लिखा रहा हूं यहां पर लिख रहा हूं, fair and remunerative, fair and remunerative price FRP की घोषणा की घोषणा की जाती है। आगे लिखिए, एफआरपी एफआरपी भी कार्यात्मक रूप से, यानी कि फंक्शनली, कार्यात्मक रूप से MSP के जैसे कार्य करती, सॉरी माफ करिए, कार्यात्मक रूप से MSP के समान है, MSP के समान है। हम कार्यात्मक और कार्यकर्ती दो एक साथ नहीं लिख सकते ना, क्योंकि आपने ऑलरेडी कार्यात्मक लिख दिया है, इसलिए मैंने कार्यात्मक रूप से किसके समान है, MSP के समान है। आगे लिखिए, दोनों में दोनों में एक बड़ा अंतर ये हो यह है कि बड़ा अंतर यह है कि जहां MSP जहां MSP सरकार द्वारा दी जाती है, वही वही एफआरपी चीनी मिलों द्वारा चीनी मिलों द्वारा दी जाती है।
मतलब आप जब ये जैसे अभी आपको कहा था ना कि कैटेगरी, मतलब मैं बोल रहा था ना कैटेगरी, जैसे सारी दालें एक कैटेगरी में आ गई, दलहन, राइट। ऐसे ही कैटेगरी बनानी हो MSP और एफआरपी की, तो दोनों एक ही कैटेगरी में आएंगी, क्योंकि दोनों क्या है, देना पड़ेगा टाइप की है, मतलब किसानों को प्रोटेक्शन दे रही है दोनों, तो कैटेगरी वाइज वो एक ही संदूक में आएगी, ऐसे मान लो आप, राइट। बाकी जो डिफरेंस है वो ये है कि एक चीनी मिलों को देनी पड़ती है, एक प्रकार का समाजवाद है ये, अगर आपको समाजवाद को समझना हो ऐसी छोटी छोटी बातों में, कि सरकार ने मैंडेटरी, मतलब निजी क्षेत्र में चीनी मिलें हैं और कीमत सरकार तय कर रही है, ये क्या है, मतलब ये समाजवाद नहीं है तो और क्या है। चाइनीज टाइप का मॉडल है कि ये प्राइस आपको देनी पड़ेगी, कोई जबरदस्ती थोड़ी है, लेकिन है तो है। एफआरपी इस बात को दिखाती है कि सरकार निजी क्षेत्र पे, मतलब ओपन मार्केट टाइप का नहीं है, मतलब आपको सरकार ने जो बोला वो देना पड़ेगा चीनी मिलों को। और ये गन्ने को लेकर है, लेकिन गन्ने की एक कीमत और होती है जो राज्य स्तर पर भी होती है, वो भी हम एक्स्ट्रा यहाँ पर लिख देते हैं। तो आप आगे या पैराग्राफ चेंज कर दो, पैराग्राफ चेंज करो। लेकिन ये ध्यान देने योग्य है कि ये ध्यान देने योग्य है कि गन्ने के लिए राज्य सरकारों द्वारा एक अलग कीमत घोषित की जाती है, घोषित की जाती है। इसे SAP, state advised price, advisory भी बोल सकते हैं, एडवाइज्ड भी कह सकते हैं, एसएपी कहते हैं, कहते हैं। यह भी, यह भी चीनी मिलों द्वारा चीनी मिलों द्वारा गन्ना उत्पादकों को गन्ना उत्पादकों को दी जाने वाली एक न्यूनतम कीमत होती है। कभी कभी न्यूनतम शब्द अनिवार्यता का भाव देता है, मतलब आप कहते हो न्यूनतम, सुनने में ऐसा लगता है कि मतलब कम से कम, लेकिन न्यूनतम का कई बार अर्थ ये होता है कि ये इससे नीचे नहीं, मतलब अनिवार्य जैसा भाव देता है ये। जिसे कहते हैं UPSC में बैठने की न्यूनतम योग्यता का मतलब, उसको अगर वो ये लिख देते कि अनिवार्य योग्यता तो भी कोई बात नहीं होती, राइट। तो न्यूनतम ये कहने के लिए है, बाकी तो देना। अब क्या होता है कि अब जैसे उत्तर प्रदेश वगैरह एसएपी बोलते हैं, अब एक एफआरपी भी केंद्र सरकार बोलती है, राइट। तो कई बार क्या होता है, इनमें डिफरेंस रहता है। जैसे अब एक एग्जाम्पल के लिए कि मान लो एफआरपी छह सौ रुपये प्रति क्विंटल हो गन्ने के लिए और एसएपी सात सौ रुपये प्रति क्विंटल हो, तो एक चीज तो कई बार बच्चे भ्रमित हो जाते हैं, उनको क्या लगता है कि ये भी देनी पड़ती है और ये भी देनी पड़ती है। ऐसे थोड़ी होता है, मतलब तेरह सौ रुपये थोड़ी दे, मतलब कोई भी एक दे दो जो दोनों की मान्यता रह जाए। जैसे अब एसएपी ज्यादा है तो आप चीनी मिल चलाते हो तो गन्ना उत्पादक को सात सौ रुपये क्विंटल दे देते हो, है ना, तो एफआरपी की मान्यता तो अपने आप ही हो गई। केंद्र सरकार का कोई भी इंस्पेक्टर आपको ये तो नहीं कह सकता है कि आपने गन्ने उत्पादक को कम रेट दिया, ऐसे कैसे कहे? वो कहेंगे भैया रेट ये साइन करा रखे, आप देख लो, मैं सात सौ रुपये दिए थे, और राज्य सरकार की एसएपी सात सौ है, तुम्हारी एफआरपी तो छह सौ है। काश मतलब ये भी छह सौ होती, लेकिन अब क्या हम सात सौ रुपये देने पड़ रहे हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश से गन्ना खरीदना है हमें, और यहाँ की सरकार है इसको ज्यादा किए हुए। उल्टा करके देख लो, मान लीजिए ये सात सौ है, ये छह सौ है, तो आप तो भी सात सौ दो, फिर ये दो, तो ये अपने आप ही इसका सम्मान रह गया। वो तो ये कह रहे हैं ना न्यूनतम, न्यूनतम छह सौ होनी चाहिए, उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट मान लो ये कह रही है, अब आप सात सौ दे रहे हो तो ये तो अच्छी बात। अब केंद्र की बात रह गई, राज्य की अपने आप रह गई। इसमें ऐसे भ्रांति में आने की जरूरत नहीं है कि सर ये दोनों में अंतर हुआ तो क्या करेंगे, दोनों में अंतर हुआ तो जो सबसे ज्यादा है वो दो, तो कम वाली तो अपने आप ही कवर हो जाएगी, राइट। फिर आप चेंज करके फिर लिखिए। ये तो मैंने एसएपी का एक्स्ट्रा लिखा दिया आपको, बाकी इससे मैं ज़्यादा मतलब नहीं है क्योंकि हम तो UPSC के लिए पढ़ रहे हैं। इसको पैराग्राफ चेंज करके लिखिए। लिखिए
मतलब एफआरपी को बेस के रूप में लेंगे, स्टेट गवर्नमेंट चाहे
बेस कोई वो मतलब हाँ ये तो है कि स्टेट गवर्नमेंट कम से कम एफआरपी से नीचे तो एसएपी नहीं रख सकती।
और सर एक क्वेश्चन और कि इसे MSP में काउंट करेंगे, जैसे कि ये भी एक
ये हाँ हाँ ये अलग है, इसको अलग दर्जा दिया गया, हाँ, इसको अलग रखेंगे।
बाईस फसल लिखवाया ना अलग ही लगेगी।
उसमें कोपरा, कॉटन इस तरह के आ रहे हैं बाईस के अंदर, वो मैं लिस्ट दे दूंगा आपको।
लेकिन सर चीनी मिल जो है तो वो तो छः सौ देना चाहेगी, वो सात सौ क्यों देगी सर? तो सर वो तो अपना फायदा चाहेगी।
स्टेट गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट
उनके फायदा चाहने से नहीं होगा ना, फायदा तो उनको एक ही वो कुछ ना दे <laughs> है ना। सबसे ज्यादा फायदा इसी में है कि वो किसी को कुछ ना दे, तो क्या वो कर लेगी ऐसा? ऐसा थोड़ी होगा। मतलब जो सरकार ने बता रखी है वही देनी पड़ेगी ना आपको।
किसानों किसानों कोई रोल नहीं होता है इसमें एफआरपी या एपी में।
नहीं, वो कमीशन तय करते हैं, बता रहा हूँ, वही लिखाने वाला हूँ आगे। पैराग्राफ चेंज करके लिखें। लिखिए MSP और एफआरपी। अब हम एसएपी में नहीं जाएंगे, स्टेट्स का अपना सिस्टम होगा। MSP और एफआरपी दोनों के बारे में सुझाव, दोनों के बारे में सुझाव। सीएसीपी बोर्ड पे लिखना, commission on agricultural cost and prices.
Commission on agriculture cost and prices द्वारा, मतलब ये तो फुल फॉर्म हो गया है ना, आप लैंग्वेज पूरा कर लो, द्वारा दिए जाते हैं, सीएसीपी द्वारा दिए जाते हैं, लेकिन अंतिम निर्णय CCEA, cabinet committee on economic affairs द्वारा किए जाते हैं। अंतिम निर्णय सीसीईए द्वारा किए जाते हैं। इसका फुल फॉर्म करके पूरा। इसके बारे में पीटी 2015 में भी एक सवाल आया था, चाहे तो ब्रैकेट में लिख लो UPSC PT 2015, UPSC PT 2015, कोष्टक में लिख लो पीछे रेफरेंस के लिए, ताकि आपको आइडिया रहे कि सवाल कैसे पूछते हैं। मतलब सवाल तो सिंपल था, लेकिन उसको कॉम्प्लिकेटेड इसलिए बनाया गया, किस तरह से बनाया गया वो बताता हूँ। अब तो खैर अवेयरनेस है एफआरपी के बारे में बच्चों को, लेकिन 2015 के आसपास इतनी अवेयरनेस नहीं थी। तो एफआरपी ये नहीं पूछा कि MSP के लिए अंतिम निर्णय कौन लेता है, ये पूछा कि एफआरपी के लिए अंतिम निर्णय कौन लेता है। तो अब एफआरपी सुना हुआ है तब तो कोई कर सकता है इसे, अब सुना हुआ ही नहीं है तो क्या कर। तो उसमें एक विकल्प था cabinet committee on economic affairs, recommendation वो कमीशन की होती है जो पीछे लिखा था मैं। अब वो भी किस आधार पे रिकमेंड करता है उसको पढ़ेंगे अभी इसके बाद में, प्रस्तावना के बाद, कि MSP का डिटर्मिनेशन किस क्राइटेरिया से होता है। उसमें आपको बहुत कंसंट्रेट होके पढ़ना पड़ेगा, उसमें जो कॉन्सेप्ट आएँगे, और वो जो पीटी के आपके पेपर्स हैं उसमें भी हेल्प मिलेगी। मैं कुछ कुछ प्रश्न बताऊँगा आपको, जो ये जो मैं पढ़ाने वाला हूं अब वो पीटी से कैसे लिंक हो रहा है। जो सवाल बिल्कुल अलग क्षेत्र के हैं लेकिन वो यहाँ से सोल्व हो जाएंगे आपको।
खैर, तो एफआरपी और MSP दोनों का रिकमेंडेशन सीएसीपी देता है, फाइनल डिसीजन इनका होता है। अब वहाँ मेंस में आप लिखोगे तो इतना लंबा मत कर देना इसको, या हिंदी में लिखोगे तो आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति, ये भी बहुत लंबा हो जाएगा। तो इट्स बेटर कि आप ये लिख देना सीसीईए अंतिम निर्णय लेता है, बस। इसका फुल फॉर्म अपेक्षित नहीं है, छोटे शब्दों का फुल फॉर्म वहां पर मत करिए, इससे थोड़ा फायदा मिलेगा आपको हिंदी मीडियम में, राइट। तो ये सारी चीजें, इन सारी बात को लिखकर आपको क्या समझ आया? भारत में हॉर्टिकल्चर की जो चीजें हैं उनके ऊपर MSP डिक्लेयर नहीं करती है केंद्र सरकार, जो बागानी फसलें हैं जिसको आप कहते हैं। तो <clears throat> बाकी तो है, तो ये तो प्रस्तावना हुआ, राइट। अब अगला हेडिंग लगाइए।